भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम लहसुन की बुआई करने वाले एक ऐसे jugad के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपके समय की बचत करेगा, पैसों की भी बचत करेगा। यानी कि यूँ कहे तो लहसुन की बुआई जो आप हाथों से चुपाई करके करवाते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा खर्चा होता है, तो उस jugad के द्वारा आप अपने खर्चे को भी बचा बचा सकते हैं और समय की भी बचत कर सकते हैं और जल्दी से जल्दी लहसुन की बुआई का काम निपटा सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ही jugad के बारे में बात करेंगे और आपको लाइव दिखाएंगे कि किस प्रकार से वह jugad काम करता है, कहां से आप खरीद सकते हैं, किस प्रकार उसका जो फ़ायदा है वो रहता है। परंतु हम वीडियो में आगे बढ़ें, वो jugad आपको दिखाएं, उससे पहले मेरा आप आपसे एक छोटा सा निवेदन रहेगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे आप हमारे चैनल के साथ में जुड़ जाओगे। तो आगे आने वाले समय में इसी प्रकार की नई नई जानकारी आप तक समय, समय पर पहुंचती रहेगी। तो किसान भाइयों, चलिए देखते हैं अब उस jugad को। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं इस jugad को, यह jugad जो है किस प्रकार से काम करता है। अगर इसके काम के बारे में बात करें तो जैसा कि आप ये पीछे सर्कल देख पा रहे हैं जो गोल गोल घूम रहा है, उसके द्वारा जो लहसुन की नालियाँ होती है, क्यारियाँ, यानी कि क्यारियों के बीच में जो लाइन से लाइन की दूरी होती है, वो लाइनें इस jugad से हम डलवा सकते हैं। यानी कि अगर आप लहसुन की बुआई हाथों से चुपाई करके करवा रहे हैं तो यह jugad आपके लिए एक वरदान साबित हो सकता है। किसान भाइयों, इसका जो फ़ायदा है, अगर फ़ायदे की बात करें तो जब आप लहसुन की बुआई करते हैं हाथों से चुपाकर तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मज़दूर आपके लगते हैं और करीबन दो से तीन मज़दूर तो ऐसे होने चाहिए जो कि जब आप लहसुन की क्यारियों में बुआई कर रहे हैं तो आपके आगे आगे जो नालियाँ बनानी पड़ती है वो नालियों को वो जो, जो है मज़दूर बनाते हैं। परंतु अगर आप इस jugad का इस्तेमाल करते हैं तो आपको उन मज़दूरों का खर्चा नहीं देना पड़ेगा, यानी कि वो नालियाँ बनाने वाले मज़दूर नहीं लगेंगे। इस jugad के द्वारा आप अपने खेत में नालियाँ बना सकते हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं, ये जो चक्रा पीछे सर्कल घूम रहा है, इसके द्वारा ये नालियाँ बन रही है, जिससे कि केवल और केवल आपको बस इतना ही काम करना पड़ेगा, डायरेक्ट बीज लाए और चुपाई करने बैठ जाइए। आपको कोई नालियाँ नहीं बनानी है, कोई कतारें नहीं बनानी है और कोई क्यारियाँ भी नहीं बनानी है। बस किसान भाइयों, जब आप लहसुन की बुआई करते हैं तो उस समय पर खेत की हकाई जुताई करके रखें और इस jugad के द्वारा डायरेक्ट अपने खेत में क्यारियाँ बना ले। क्यारियाँ भी इस jugad से बन जाएगी। इसमें एक कल्टीवेटर का सिस्टम भी दिया हुआ है, जिसमें एक सेहरा लगा हुआ है आगे की साइड में, जो क्यारियों पर जो है मिट्टी चढ़ाता जाता है, जिससे कि दोनों साइड पर बड़ी मेड़े बन जाती है। और इस इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं यह जो पत्तियां लगी हुई है, इस प्रकार की पत्तियां इस jugad में लगी है, जिससे कि यह जब चलता है तो यह पत्तियां ज़मीन के अंदर घुसती है, मिट्टी में घुसती है, तो वहाँ पर एक लाइन बना देती है और इसकी लाइन से लाइन की दूरी पाँच इंच हो, पाँच इंच होती है। यानी कि अगर आप बीज लगा रहे हैं तो बीज आपको किस हिसाब से रखना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ पर एक लाइन से लाइन की दूरी तो फिक्स रहती है पाँच इंच, तो इसमें ज़्यादा बीज भी पास पास नहीं गिरते हैं। और लहसुन की अगर हम बुआई करते हैं, खेती करते हैं, तो सबसे बेस्ट तरीका अगर हम हाथों से चुपाई करके उसकी पैदावार लेते हैं तो हमें पैदावार भी अच्छी मिलती है और अलग ही अपने खेत में नज़ारा देखने को मिलता है। तो अगर आप लहसुन की खेती कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो इस jugad के द्वारा आप अपने खेत में नालियाँ बनवा लें, क्यारियाँ बनवा लें, जिससे कि आपको केवल डायरेक्ट बीज बोना ही जो है मेन काम रहेगा, उसके अलावा अदरवाइज़ कोई काम नहीं रहेगा। तो इस jugad के बारे में मैंने आपको बताया। और यह जो jugad है लगभग जो ये ट्रैक्टर वाले भाई साहब है, इनसे बात हुई तो इन्होंने कहा कि एक बीघे में, अगर एक बीघे में ये क्यारियाँ बनाते हैं तो लगभग बारह सौ रुपये लेते हैं। तो अब अगर आपके साइड में ऐसा jugad हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, अगर नहीं है तो यह यह jugad आपको कहाँ पर मिलेगा इसके बारे में भी हम अगले वीडियो में आप तक जानकारी पहुँचा देंगे। अगर आपको वीडियो चाहिए, अगर आप कमेंट करते हैं तो ही हम आगे आने वाले वीडियो में कहाँ पर मिलेगा इसकी पूरी जानकारी आप तक पहुँचाएंगे, वरना अगर आप कमेंट नहीं करते हैं, आपको ज़रूरत नहीं है तो हम वीडियो भी नहीं बनाएंगे। तो किसान भाइयों, यह jugad आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यह जो jugad है अभी नया आया है मार्केट में, यानी कि अधिकतर किसान भाई इसके बारे में नहीं जानते हैं, और जो लोग जानते हैं इसके बारे में वो इसका इस्तेमाल भरपूर पूरा पूरा उठा रहे हैं, इसका फ़ायदा पूरा पूरा उठा रहे हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है कि लाइनें बनाना नहीं पड़ती है, मज़दूर कम लगते हैं और जल्दी बुआई कर करके उसमें पानी दिया और लहसुन की आराम से खेती कर रहे हैं किसान भाई। लगभग हमारे एरिया में यह जो jugad है लगभग इसको तीन साल हो चुके हैं। तो अगर आप बनवाना चाहते हैं या फिर इस jugad से कुछ फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें, और यह वीडियो आपको कैसा लगा यह भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए हो तो भी आप कमेंट करें, हम अगले वीडियो में इसकी ए टू जेड जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार की जानकारियाँ आप तक समय पर पहुँचती रहे। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।